हाई गाइस वैलकम बैक टू मैं चैनल टेस्टी फूड आज मैं आपके साथ शेर करूंगी थ्री तरह की लच्छा प्याज की रेस्पी लच्छा प्याज के लिए गाइस मैंने प्याज को मैंने गाइस छी लिया है देखी गाइस प्याज को मैंने कट कर लिया है इस तरीके से आपको गोल कट करनी है और देखिए कितनी मोटी काटी है मैंने पतली नी काटनी गाइस नहीं तो ये क्रंची नी रहेगी गाइस मैंने सभी प्याज को इस तरीके से कट कर लिया है गाइस इसके लच्छे बनाएंगे ये देखिए इस तरीके से इसको ऐसे खोलना है इस तरी से ये देखिए गाइस इस तरीके से सारे लच्छे बना लेंगे ऐसे ही अलग-अलग कर लेंगे सभी प्याज को इस तरीके से ये देखिए ऐसे मैं सभी को कर लूँगी ऐसे गाइस एक बाउल लेंगे और इसमें पानी डालेंगे ये ठंडा पानी है गाइस आइस लेंगे और पानी में डालेंगे गाइस आपको आइस और ये ठंडा पानी ज़ूर लेना है देखिए गाइस मैंने सबी प्याज के लच्छे बना लिये थे अब हम इस प्याज को बरब बालेपानी में डालेंगे गाइस आपको प्याज को कट करके सीधा आइस वाले पानी में ही डालना है सिंपल वाटर से वोस ना करें अब इस लच्छो को guys हम 15 से 20 मिनट के लिए ice वाले water में ही रहने देंगे ऐसा guys हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ice वाले water में जब हम इन लच्छो को डालेंगे तो इनसे ये crunchy हो जाएंगे guys 20 मिनट हो चुके हैं अब हम इन प्याज को ice वाले water से निकाल लेंगे बाहर और सबसे पहले मसाला लच्छा प्याज रैडी करेंगे प्याज को डालेंगे बावल में हाप स्पून कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हाप स्पून काली मिर्च पाउडर हाप स्पून काला नमक हाप स्पून चाट मसाला पाउडर मिक्स करेंगे सबी को गाइज वन स्पून लेमन जूस डालेंगे वन स्पून फ्रेस धनिया डालेंगे मिक्स करेंगे गाइज यह मसाला प्याज बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है खाने का टेस्ट बढ़ा देती है गाइज रेडी हो गई है मसाला लच्छा प्याज गाइज सेकिंड रेस्पी रेडी करेंगे दही वाले लच्छे प्याज बाउल लेंगे और बाउल में प्याज डालेंगे टू स्पून दही डालेंगे मिक्स करेंगे दही में मिक्स हो गया है हाप स्पून वाइट सॉल्ट डालेंगे हाप स्पून कस्मेरी लाल मिर्च पाउडर हाप स्पून चाट मसाला पाउडर मिक्स करेंगे सभी को मिक्स हो चुका है वन स्पून फ्रेस धनिया वन स्पून ग्रीन चिली सभी को मिक्स करेंगे गाइस दही प्याज ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है गाइस रेडी हो गई है दही वाली लच्छे प्याज गाइस थर्ड रेस्पी रेडी करेंगे सिंपल लच्छा प्याज इसके लिए एक बाउल लेंगे और प्याज को डालेंगे हाप स्पून सॉल्ट आ देंगे वन स्पून लेमन जूस डालेंगे वन स्पून फ्रैस धनिया हाप स्पून ग्रीन चिल्ली मिक्स करेंगे सभी को गाइस ये भी रेडी हो गई है सिंपल लच्छा प्याज ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है देखिए guys ready हो गई हैं तीनो तरह की लच्छा प्याज, मसाला लच्छा प्याज, दही वाले लच्छा प्याज और सिंपल लच्छा प्याज कैसे लगे आपको मुझे comment करके जोल बताएं तीनों लच्छा प्याज में से आपको कौन सी रेस्पी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी ये भी मुझे कॉमेंट करके बताएं गाइस ये लच्छा प्याज की रेस्पी आपके खाने के स्वाद को दुगना कर देती है आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं राजम चावल, छोले चावल, भटूरे, पूरी, रोटी किसी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं ये बहुत ज़्यादा टेश्टी लगती है गाइस आप ज़ूल बनाएं रेस्टरॉन, इस्टाइल, रच्छा प्याज की रेस्पी और मुझे कॉमेंट करके ज़ूल बताएं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को और पर प्रैस करें, मेरी वीडियो को लाइक और शियर करें थैंक्स डियर फ्रेंड्स